Hi everyone, welcome back to Colourful Threadz. तो एक बार फिर से लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही खूबसूरत की कलर से बनी हुई एक बहुत ही प्यारी सी शॉल। इस शॉल में मुरा मैंने पूरा ही संग पैटर्न यूज़ किया है और बहुत प्यारा सा पैटर्न है। सो अगर आप एक बिगनर भी हैं तो भी इसे आसानी से बना लेंगे। पूरी शॉल बनाने में आपको लगभग 600 ग्राम ऊन लगेगी, बट डिपेंड करता है कि आप उसे कितनी बड़ी बना रहे हैं। छोटी बनाएंगे अगर आप तो कम लगेगी। पूरी triangle shawl बना के बताऊंगी आपको कि कैसे बनती है। बनाया है मैंने इसे थ्री एम एम की क्रोशिया हुक से। सो मैंने इसे बनाया है लगभग नौ नंबर या दस नंबर की क्रोशिया हुक से आप इसे बना सकते हैं। बट अगर आप और ज़्यादा मुलायम चाहते हैं, थोड़ा सा ऐसा चाहते हैं जल्दी बन के भी रेडी हो जाए और बहुत ज़्यादा मुलायम भी हो, ज़्यादा मोटी ना हो, तो फिर आप इसे आठ नंबर की क्रोशिया हुक से बनाएं। तो चलिए फिर आज का video स्टार्ट कर लेते हैं। अगर थोड़ा भी पैटर्न पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ उसे subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए फिर सबसे पहले इसमें हमें बना लेनी है चेन। सिर्फ छः चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः चेन बना के फर्स्ट नंबर वाली जो चेन है इसमें अपने वर्क को स्लिप स्टिच से ऐड कर देंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। ये पहली डबल क्रोशिया होगी। सेम इसी होल से डालेंगे, एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, अगेन सेम स्पेस से डाल के एक और डबल क्रोशिया। तो हो गई तीन डबल क्रोशिया। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे, सेम स्पेस से डालेंगे, तीन और डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और तीन, अगेन तीन चेन, सेम होल से डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया, एक, दो और तीन, अगेन तीन चेन, सेम होल से डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया, एक, दो और तीन। ओके, तो ये एक लीफ पैटर्न तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन, तीन डबल क्रोशिया का ये रेडी हुआ, एक ये रेडी हुआ और बीच में भी तीन चेन का स्पेस है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः।
छः चेन बना के वर्क को टर्न कर लेंगे। और हर बार आपको छः चेन बना के ही वर्क को टर्न करना है जब आपकी एक रो पूरी हो जाए। यहाँ पे जो तीन चेन का स्पेस है इसमें डालेंगे और इसमें तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। तो ये बनेगा दोनों साइड का आपका बॉर्डर जो हर बार एक जैसा ही बन के रेडी होगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन, तीन चेन, एक, दो, तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया। अगेन यहाँ पे एक, दो और तीन, तीन चेन बनाएंगे। बीच वाला जो तीन चेन का स्पेस है इसमें डालना है और बना लेना है एक डबल क्रोशिया। फिर से तीन चेन सेम स्पेस से डालेंगे इसी तीन चेन के स्पेस पे और एक डबल क्रोशिया। तो ये देखिए ये बीच का ट्रायंगल बन के रेडी हुआ। इधर लीफ पैटर्न है आपका जो बॉर्डर की तरह यूज हो रहा है, बीच में डिज़ाइन स्टार्ट करनी है। फिर से तीन चेन और दूसरे साइड का बॉर्डर मीन्स इस तीन चेन के स्पेस में बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया। तो ये बॉर्डर हर बार फ्रेंड सेम ही रहेगा। सो मैं बॉर्डर हर बार आपको नहीं बताऊंगी, बीच की जो डिज़ाइन है वो मैं आपको हर बार बताने वाली हूँ। तो ये बॉर्डर हमने बना के इस साइड का भी रेडी कर लिया। दोनों साइड का बॉर्डर तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया से ही बन के रेडी होगा। और जब आपका बॉर्डर बन के रेडी हो जाए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चेन बना के वर्क को टर्न कर लेंगे और अगेन सेम स्पेस पे बॉर्डर बनाएंगे। तो फिर से बना लेंगे यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन, एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशिया। ओके, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के ये वाला जो तीन चेन का स्पेस है इसमें बना लेनी है एक डबल क्रोशिया, एक चेन, फिर से इसी जगह से डालेंगे दूसरी डबल क्रोशिया, एक चेन, अगेन इसी स्पेस से डालेंगे तीसरी डबल क्रोशिया, एक चेन, फिर से इसी जगह से डालेंगे और चौथी डबल क्रोशिया। तो बीच में हमने एक, दो, तीन, चार डबल क्रोशिया इसमें बना ली। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। अगेन ये जो बॉर्डर बना है बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बनाएंगे और फिर से छः चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे और अगेन बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के रेडी करेंगे। तो इसका बॉर्डर और फिर पलट के बॉर्डर बना के रेडी। इधर से भी बॉर्डर बना लिया, छः चेन बना के वर्क को टर्न किया और अगेन बॉर्डर बना के रेडी कर लिया।
एक, दो, तीन, फिर से तीन चेन बनाएंगे। और अब यहाँ पे देखिएगा एक, दो, तीन, चार डबल क्रोशिया बनी है, जिसके बीच में एक पहला ये स्पेस है एक चेन का, फिर दूसरा है, फिर तीसरा है, तो तीन स्पेस आपके पास हैं। तो इसी स्पेस में डालना है और यहाँ पे बना लेना है पफ। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच बार हमने यहाँ पे लूप लिया पफ बनाने के लिए। इसे इस तरह से पकड़ना है और यहाँ पे ओवर करेंगे। जो लूप हमने थंब में लिया है उस लूप में डालेंगे और फिर से इसे ओवर कर लेंगे। ये देखिए, ओके, ये आगे से और ये पीछे से। तो इस तरह का पफ बना के रेडी करना है। और पफ के बाद अब यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। जो नेक्स्ट वाला है यहाँ पे चेन स्पेस, इसमें डालेंगे और एक पफ इसमें बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच बार लूप लेंगे। इस वाले थ्रेड को थंब से इस तरह से पकड़ेंगे, यहाँ पे लूप ओवर करेंगे और फिर जो थंब से पकड़ा है उसके बीच में डालेंगे और इसे इस तरह से निकाल के सारे लूप्स को ओवर करेंगे। एक, दो, तीन, फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के जो थर्ड एक चेन का स्पेस है इसमें सेम पफ को बना के रेडी करेंगे। तीन, चार, पाँच, थंब से पकड़ लिया, इस तरह से निकालेंगे और इसे ओवर कर लेंगे। ओके, ये देखिए एक, दो, तीन, तीन पफ बन के रेडी हुए। एक, दो, तीन, अगेन तीन चेन बनाएंगे, बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बनाएंगे, छह चेन बना के फिर से टर्न करेंगे और अगेन बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बनाएंगे। ये पैटर्न हमारा कुछ इस तरह से बन के रेडी हो रहा है। तो दोनों साइड से बॉर्डर बना के इधर का भी रेडी कर से मैंने बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के रेडी कर लिया है। और अब नेक्स्ट रो के लिए एक, दो, तीन, फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के अब यहाँ पे देखिएगा तीन पफ के बीच में दो बार चेन स्पेस है, एक ये है और एक ये है, तो इसी चेन स्पेस में हमें डालना है और यहाँ पे बना लेनी है छः डबल क्रोशिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ओके, छः डबल क्रोशिया इसमें बनाई और जो नेक्स्ट चेन स्पेस है छः डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ओके, छः इसमें बना ली और छः इसमें बना ली, दोनों बार छः छः हो गई। फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर, छः चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे और फिर से बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर। तो ये देखिए, ओके, बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के वर्क को टर्न करेंगे। तो ये देखिए वर्क हमारा कुछ इस तरह से बन के रेडी हो रहा है और अभी से ही इतना ज़्यादा खूबसूरत ये लग रहा है। आ, तो सोचिए पूरा शॉल बन के रेडी होगा तो कितना ज़्यादा अच्छा लगेगा। और अब देखिएगा यहाँ पे क्या करना है, एक और दो, दो चेन बनाएंगे बॉर्डर बनाने के बाद, और यहाँ पे तीन चेन बनी हुई है तो जस्ट बीच वाली चेन में डालना है और एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेनी है। ओके, यहाँ पे अब हम स्टार्ट करेंगे दूसरी डिज़ाइन। triangle shawl में हमेशा क्या होता है, एक डिज़ाइन से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद फिर दो चार रो बनाने के बाद दूसरे डिज़ाइन के लिए स्पेस रेडी करते हैं। फिर जब यहाँ से जैसे जब छः डबल क्रोशिया इधर, छः इधर, बारह डबल क्रोशिया बीच में बन चुकी है। इसके बाद जैसे ही रो स्टार्ट होगी तो उसके लिए आपको नई डिज़ाइन के लिए स्पेस स्टार्ट करनी होगी। तो यहाँ पे दो चेन बना के बीच में एक डबल क्रोशिया बना ली, फिर से दो चेन। और अब यहाँ पे देखिएगा ये डबल क्रोशिया बनी हुई है, फर्स्ट वाली स्किप करेंगे, जो नेक्स्ट वन वाली है इसमें फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो इसे नीचे से उठाना है हमें और नीचे से उठा के एक डबल क्रोशिया दूसरी में बनाई, फिर दूसरी वाली में भी नीचे से ही उठाएंगे, दूसरी डबल क्रोशिया बना ली, थर्ड वन को नीचे से उठाएंगे, तीसरी डबल क्रोशिया हो गई, उसके बाद वाली को भी नीचे से ही उठाना है, चौथी हो गई। तो जितनी भी इसमें बनी हुई हैं बारह डबल क्रोशिया बनी है, तो पहली और आखिरी डबल क्रोशिया को छोड़ देंगे, उसमें वर्क नहीं करेंगे। बाकी बीच की जो दस डबल क्रोशिया हैं उन सब में एक एक डबल क्रोशिया इसी तरह से बना के रेडी करनी है।
ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस डबल क्रोशिया बन के इसमें रेडी हो चुकी है। और इधर के लिए भी पहले दो चेन बनाएंगे, इस साइड के लिए एक डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे तो बीच वाली जो डबल क्रोशिया है इसमें डालेंगे और एक डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे। सॉरी, बीच वाली चेन पे तीन चेन है तो सेकंड नंबर वाली पे डालना है। अगेन दो चेन और यहाँ से फिर से सेम पैटर्न यानी बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर। तो ये देखिए, एक डिज़ाइन के लिए यहाँ स्पेस रेडी कर लिया, एक डबल क्रोशिया बना के, और एक के लिए यहाँ रेडी कर लिया। सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे, बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के वर्क को टर्न करिए। देखिए, और ये हमारा बैक साइड है। बैक साइड में आपको इस तरह से दिखेगा, बट अगर आप इसे फ्रंट रखना चाहते हैं तो इसे भी फ्रंट रख सकते हैं। अब यहाँ पे इस रो के लिए क्या करना है, बॉर्डर बना के रेडी कर लिया, एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। और यहाँ देखिएगा, स्टार्टिंग हमने ट्रायंगल से की थी, जब डिज़ाइन स्टार्ट किया था तो ट्रायंगल से स्टार्ट किया था ना, तो उसी ट्रायंगल को बनाएंगे इस डबल क्रोशिया के ऊपर। ये जो डबल क्रोशिया हमने नई बनाई है यहाँ पे डालना है, जस्ट इसी के ऊपर एक डबल क्रोशिया, तीन चेन, सेम इसी जगह से डालेंगे और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इस तरह से हमारे नए डिज़ाइन के लिए स्पेस रेडी हुआ है। और नई डिज़ाइन जो बनेगी, जब यहाँ ट्रायंगल बन जाएगा तो सेम पैटर्न जो इसमें रिपीट हुआ है, ये फर्स्ट रो, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ, इसी तरह से रोज आपको इसमें और इसमें दोनों में स्टार्ट करनी है। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। और अब यहाँ पे देखिएगा, जब हम उधर से बना रहे थे तो फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाई थी, इसलिए इधर ये उभरा हुआ पोर्शन आया है। बट जब हम बैक के साइड में आएंगे तो हमें बैक पोस्ट बनानी है। तो बैक पोस्ट बनाने के लिए पहली स्किप कर देंगे, इसमें वर्क नहीं करेंगे। पहली और दूसरी के बीच से क्रोशिया हुक को डालेंगे और ये जो दूसरी वाली डबल क्रोशिया है इसे ऊपर की तरफ से कवर करेंगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। तो एक साइड से आपको फ्रंट पोस्ट बनानी है और एक साइड से बैक पोस्ट। जितनी भी डबल क्रोशिया बनी हुई हैं, पिछले राउंड में दस बनी थी, तो इस राउंड में आपको पहली और आखिरी स्किप कर देनी है। तो बीच की बचेंगी आठ, तो आठ डबल क्रोशिया में आपको सेम वर्क को कंटिन्यू करना है। मीन सब में आपको एक एक बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना के रेडी करनी है। तो ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बना ली, पहली छोड़ दी और आखिरी वाली, इन दोनों को हमें यहाँ पे स्किप कर देना है। अगेन तीन चेन बनाएंगे दूसरे साइड के लिए।
और इस साइड में जो ये एक डबल क्रोशिया बना के रेडी की है इसके ऊपर डालेंगे और यहाँ पे बना लेंगे एक डबल क्रोशिया, तीन चेन, सेम इसी डबल क्रोशिया के ऊपर से डालेंगे और एक और डबल क्रोशिया। ओके, फिर से ट्रायंगल बना लिया, तीन चेन और तीन चेन बना के बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर, छः चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे और अगेन बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए नेक्स्ट रो के लिए अब क्या करना है, फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। ये वाला जो ट्रायंगल बना है जस्ट इसके बाद वाली जो रो में बनाया था चार डबल क्रोशिया, सेम अब इसे रिपीट करना है इस ट्रायंगल पे। तो तीन चेन बना के इसी तीन चेन के स्पेस में डालेंगे एक डबल क्रोशिया, एक चेन, दूसरी डबल क्रोशिया, अगेन एक चेन, तीसरी डबल क्रोशिया, फिर से एक चेन और चौथी डबल क्रोशिया। तो चार डबल क्रोशिया बनी थी, सेम वैसे ही इसमें भी चार डबल क्रोशिया बना के रेडी कर लेंगे। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। और अब ये वाला जो पार्ट बन रहा है इसमें बस आपको यही करना है कि एक एक करके आपको इधर वाली और इधर वाली एक इसके छोड़ देनी है, स्किप करनी है और बीच की जो बचेगी उसमें आपको आ, सीधे के साइड से फ्रंट पोस्ट और पीछे के साइड से बैक पोस्ट बनानी है। तो फिर से मैं एक छोड़ूंगी और इधर से मैं मुझे फ्रंट पोस्ट बनानी है, तो नीचे से मैंने उठाया और एक टोटल अब बीच में हमारे पास छः डबल क्रोशिया बनेगी, तो इन छः डबल क्रोशिया में एक एक डबल क्रोशिया बना के रेडी कर लेंगे। तीन छः, ये देखिए ओके। और अब दूसरे साइड के लिए बनाएंगे तो पहले तीन चेन बना लेंगे। अगेन यहाँ पे ट्रायंगल बना हुआ है दूसरे साइड के लिए, तो इसमें बना लेना है चार डबल क्रोशिया, एक एक चेन देते हुए, तो एक डबल क्रोशिया, एक चेन, दूसरी डबल क्रोशिया, फिर से एक चेन, तीसरी डबल क्रोशिया, एक चेन, चौथी डबल क्रोशिया। ये देखिए चार डबल क्रोशिया बन गई। लास्ट में तीन चेन बनाएंगे और बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के रेडी करेंगे। तो दोनों साइड से बॉर्डर बना लेंगे, इधर से भी और उधर से भी। तो बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना के रेडी कर लिया। फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बनाने के बाद अब यहाँ देख लीजिएगा, यहाँ पे चार डबल क्रोशिया के बाद ये पफ वाला पैटर्न बना है, तो इसी पफ वाले पैटर्न को फिर से हमें रिपीट करना है। तो फर्स्ट चेन में डालेंगे एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बना लेंगे। थंब से इसे पकड़ेंगे और बीच में से डालते हुए यहाँ पे इसे ओवर कर लेंगे।
एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। दूसरी चेन स्पेस में भी पांच बार लूप लेते हुए पफ बना लेंगे। फिर से तीन चेन, तीसरा चेन स्पेस में भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच बार लूप लिया और पफ बना के रेडी करेंगे। ओके, ये देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन। तो बहुत इजी सा पैटर्न है, आप खुद देख सकते हैं, डिज़ाइन खुद समझ में आती है हमें कहाँ से क्या करना है। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः डबल क्रोशिया है, तो पहली और आखिरी स्किप करेंगे, बीच में चार बचेंगी तो चार में बैक पोस्ट बनाएंगे क्योंकि पीछे के साइड में है, तो नीचे से डबल क्रोशिया को सॉरी क्रोशिया हुक को डालेंगे और डबल क्रोशिया को कवर करते हुए एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। चारों में इसी तरह से करना है, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। और इस साइड भी सेम ऐसे ही जैसे इधर पफ बनाया है इधर भी पफ बनाएंगे। तीन चेन बना के बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बनाएंगे और टर्न करके भी बॉर्डर बना लेंगे। तो यहाँ तो यहाँ अगेन मैंने बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर बना लिया। और अब यहाँ पे पफ के बीच में हमें क्या बनाना है, छः डबल क्रोशिया एक चेन में, छः डबल क्रोशिया एक में। तो पहले तीन चेन बना लेंगे, एक, दो और तीन। फर्स्ट में डालेंगे और छः डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दोनों पफ के बीच में जो तीन चेन का स्पेस बनाया है उसी में बनाना है छः डबल क्रोशिया, चार, पाँच, छः, छः इसमें बना लिया। नेक्स्ट वन में डालेंगे, छः इसमें बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। और तीन चेन बना के अब यहाँ पे देखिएगा चार डबल क्रोशिया है तो बीच में दो डबल क्रोशिया में ही हमें वर्क करना है, पहली छोड़ देंगे, दूसरी वाली में फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे और तीसरी वाली में बनाएंगे, चौथी वाली छोड़ देंगे। ओके, एक, दो, तीन, तीन चेन बना के दूसरे साइड में भी अगेन ये जो तीन चेन का स्पेस है पफ के बीच में, इसमें जैसे इधर बनाया है छः छः डबल क्रोशिया, वैसे इसमें छः डबल क्रोशिया, इसमें छः डबल क्रोशिया, तीन चेन बना के बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर। तो ये देखिए सेम वैसे ही बना के रेडी कर लिया। और अब यहाँ मैं आपको बता दूँ कि छः छः डबल क्रोशिया बन चुकी है, बारह डबल क्रोशिया। और जब आपने यहाँ पे बारह डबल क्रोशिया बना ली थी, ये पे देखिएगा स्टार्टिंग में ये बारह डबल क्रोशिया बनी हुई है। इसके बाद वाली जब हमने रो स्टार्ट की थी तो एक नया पैटर्न स्टार्ट करने के लिए डबल क्रोशिया बनाई थी। तो सेम ही पैटर्न को अब हमें इसमें रिपीट करना है। तो बस आपको इतना ध्यान देना है फ्रेंड्स कि जब आपकी बारह डबल क्रोशिया बन जाएगी तो बारह डबल क्रोशिया के बाद वाली जब रो स्टार्ट होगी तो उसमें आपको स्टार्टिंग में और एंड में एक एक नई डिज़ाइन के लिए डबल क्रोशिया बनानी होगी। और बीच की डिज़ाइन तो आपकी वैसे ही बनती जाएगी, जैसे आपका पैटर्न स्टार्ट होगा तो यहाँ पे डिज़ाइन आपकी ऑलरेडी बन जाएगी। दो डबल क्रोशिया के बाद एक डबल क्रोशिया जब बनेगी तो नई डिज़ाइन के लिए वो पैटर्न रेडी हो ही जाएगा। तो यहाँ पे देखिएगा तीन दो चेन बनाएँगे और दो चेन बना के बस एक यही रो है जिसमें दो चेन बनती है, बाकी सब में तीन तीन चेन बनती है। बीच वाली चेन में डालेंगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से दो चेन बनाएँगे और दो चेन बना के यहाँ पे बैक में है, पीछे का साइड है तो इसमें बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनानी है। पहली डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और दूसरी डबल क्रोशिया से जितनी भी डबल क्रोशिया बनी है उन सब में एक एक back post double crochet means पीछे के साइड से हैं तो बैक पोस्ट बनाएँगे, फ्रंट साइड पे होते तो फ्रंट पोस्ट बनाते। तो इस तरह से सब में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए टोटल दस डबल क्रोशिया बना ली। अब यहाँ पे एक, दो, तीन चेन बनाएँगे और ये हमारा जो फर्स्ट पैटर्न बन के अभी तक शंख रेडी हो रहा था पहला वाला, ये अब यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो इसके लिए ये जो दोनों डबल क्रोशिया है इसे नीचे से दोनों को एक साथ लेंगे और यहाँ पे एक बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेंगे और फिर से तीन चेन बनाएँगे। तो ये देखिए ये पैटर्न हमारा ख़त्म हो चुका। फ्रंट से दिखा दूं आपको तो यहाँ पे नई डिज़ाइन ये स्टार्ट हो गई एक डबल क्रोशिया के साथ। ये पैटर्न जैसे ही ख़त्म होगा दूसरी डिज़ाइन के लिए ये भी स्टार्ट हो गया है और एक यहाँ पे स्टार्ट होगा जब हम बिल्कुल एंड पे आएंगे। तो फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के जो इधर बारह डबल क्रोशिया है इसमें पहले स्किप करेंगे और दूसरी वाली से दस डबल क्रोशिया है तो सब में एक एक बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। दस डबल क्रोशिया बना ली, दो चेन और इधर के लिए भी एक बीच वाली में डालेंगे और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। दो चेन बनाएंगे और बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर, तो इधर से भी बॉर्डर बनाएंगे और बैक साइड से भी बॉर्डर बना लेंगे।
तो ये देखिए, एक डिज़ाइन पूरी कंप्लीट हो गई। दूसरी डिज़ाइन में हम यहाँ तक आ चुके हैं और तीसरे डिज़ाइन के स्टार्टिंग के लिए एक डबल क्रोशा ये बन गई है, एक ये बन गई है और एक ये बन गई है। तो अब हमारी एक, दो और तीन डिज़ाइंस बनेंगी। स्टार्टिंग हमने एक डिज़ाइन से की थी, फिर दो डिज़ाइन बनी। अब दो के बाद एक, दो और तीन डिज़ाइन बनेंगी। तो अब यहाँ पे देखिएगा कैसे स्टार्ट करेंगे। बॉर्डर बनाने के बाद फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के ये जो फर्स्ट डबल क्रोशिया है इसके ऊपर बना लेना है हमें पहला भी, एक डबल क्रोशिया, तीन चेन और एक डबल क्रोशिया। सो friends, अगर आप एक बिगनर भी हैं तो भी इस शॉल को आराम से बना लेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम कहीं भी नहीं होने वाली है। आ, सिर्फ आपको आ, डिज़ाइन स्टार्ट करने पे ध्यान देना है, बाकी आपका पैटर्न सेम वैसे ही चलता आ जाएगा। दस डबल क्रोशिया है तो पहले स्किप करेंगे, दूसरी वाली से फ्रंट पोस्ट है, सीधे साइड पे है हम लोग, तो यहाँ पे इस तरह से उठाएंगे, ऊपर से नीचे की तरफ क्रोशिया हुक को डालना है और फ्रंट पोस्ट यहाँ पे बना लेनी है। तो टोटल अब इसमें आठ डबल क्रोशिया बन के रेडी होगी। ये देखिए आठ डबल क्रोशिया बन गई, एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। ये जो बीच की डिज़ाइन हमारी ख़त्म हुई है, एडजस्ट इसी के ऊपर एक नई डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। तो ये जो एक डबल क्रोशिया है इसके बीच में डालेंगे और यहाँ पे बना लेंगे एक डबल क्रोशिया, तीन चेन और एक डबल क्रोशिया, मीन्स नए पैटर्न के लिए यहाँ पे स्टार्ट कर दिया हमने। ओके, फिर से तीन चेन और ये जो इधर वाली डबल क्रोशिया है पहले स्किप करेंगे, दूसरी से फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बीच की आठ में बना लेंगे। ये जो डबल क्रोशिया बनी हुई है इसके ऊपर ट्रायंगल बनेगा, जैसे इधर ट्रायंगल बना है वैसे ही इधर भी ट्रायंगल बनेगा और बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर फिर बैक में आएंगे। तो ये देखिए मैंने आपको जैसा बताया था, आठों के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया, ट्रायंगल बनाया डबल क्रोशिया के ऊपर और बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर। तो अब यहाँ पे देखिए तीन ट्रायंगल बन के रेडी हो गए हैं। सो अब यहाँ पे मुझे रिपीट सिर्फ इन्हीं रोज को करना है। ट्रायंगल बन गया, ट्रायंगल के बाद चार डबल क्रोशिया, फिर पफ वाली रो, फिर बारह डबल क्रोशिया वाली, फिर एक एक करके आपको घटाते जाना है। सेम ही पैटर्न्स को अब हमें रिपीट करना है जो हमने पहले शंख में बनाया है। बाकी के शंख में भी वही डिज़ाइन बनेगी। जो शंख आधा है उसमें उस तरह से कंटिन्यू करेंगे, जो स्टार्टिंग में है, जिसकी स्टार्टिंग हो रही है उसमें उस तरह से बनाएंगे। तो ट्रायंगल के बाद अब हमें क्या बनाना होता है, चार डबल क्रोशिया। तो अब इसमें बना लेंगे चार डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, तीसरी डबल क्रोशिया, फिर से एक चेन, चौथी डबल क्रोशिया। तो हर डबल क्रोशिया के बाद एक चेन, एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बना के अब फिर से पहले स्किप करेंगे और दूसरी वाली से एक एक डबल क्रोशिया। ओके, तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः डबल क्रोशिया होंगी। छः डबल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। छः डबल क्रोशिया बना ली, तीन चेन बनाएंगे। बीच का ट्रायंगल है तो इसमें भी चार डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया। ओके, अगेन तीन चेन बनाएंगे। फिर से यहाँ पे शंख है दूसरा वाला तो इसमें पहली स्किप करेंगे और दूसरी वाली से डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट करेंगे। तो पूरे में डबल क्रोशिया बनाएंगे छः में, फिर से तीन चेन बना के इसमें चार डबल क्रोशिया, जो ट्रायंगल है उसमें सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे जो यहाँ रिपीट किया है, और बॉर्डर के ऊपर एक एक करके इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें होती जा रही हैं। फिर से हमें तीन चेन बना लेनी है, एक दो और तीन। और अब चार डबल क्रोशिया के बाद बनाना होता है हमें पफ। पहली चेन स्पेस में डालेंगे एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन, एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। दूसरी पफ में किस तरह से हमें बना के रेडी करना है, एक एक करके आपको सिर्फ नई डिज़ाइन को स्टार्ट करना है और पुरानी डिज़ाइन को एंड करते जाना है।
गया होगा कि इसे डालेंगे।
और आपकी नई डिज़ाइन जहां पुरानी डिज़ाइन एंड होगी वहां से एक और नई डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगी। बाकी आपको स्टार्टिंग में और एंड में जैसे ही आपका ये बारह डबल क्रोशिया वाला पैटर्न बनेगा उसके बाद वाली रो जहां से स्टार्ट होगी वहीं से आपको स्टार्टिंग में एक डबल क्रोशिया बना ली है और एंड में एक डबल क्रोशिया बनानी है और इस तरह से आपकी जो नई डिज़ाइन है वो स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे बना लिया, फिर से एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। अब यहाँ पे बीच में चार डबल क्रोशिया है तो चार बना के रेडी करेंगे। ओके, सो ये देखिए यहाँ पे पफ बन गया, यहाँ चार डबल क्रोशिया बनेगी, फिर पफ बनेगा, फिर चार डबल क्रोशिया, फिर पफ बन जाएगा। नेक्स्ट रो के बाद इसके बाद ये बारह डबल क्रोशिया है तो इसमें बारह बारह डबल क्रोशिया बनेगी। बीच में शंख में यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बनी हुई है तो दो बनेगी और उसके बाद फिर से नई डिज़ाइन। तो मैं इसमें एक और डिज़ाइन ये पूरी बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि ये पैटर्न किस तरह से लग रहा है और जिससे कि आपको समझ में भी आ जाए कि किस तरह से ये बन के रेडी होगा। तो ये दोनों शंख अब पूरे हो जाएंगे दो रो के बाद और यहाँ से ये वाली डिज़ाइन जो नई है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं बना लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए सेम पैटर्न को रिपीट करते हुए मैंने तीसरा वाला जो शंख है वो भी पूरा बना के रेडी कर लिया है और यहाँ पे फोर्थ नंबर का मैंने स्टार्ट कर दिया है। तो सेम इसी तरह से आपको कंटिन्यू करना है। फोर्थ नंबर का कहाँ कहाँ स्टार्ट हुआ है देखिएगा। एक मैंने जैसे आपको बताया कि पहले स्टार्टिंग में और एंड में सिर्फ आपको इस वाली रो में जब बारह डबल क्रोशा बन जाए, जहाँ से front post double crochet start होती है वहाँ से ही आपको नया डिज़ाइन स्टार्ट करना है। यहाँ पे देखिएगा एक डिज़ाइन स्टार्ट हो गई, फिर उसके बाद जो जो शंख आपका बन के रेडी हो जाएगा जस्ट उसके ऊपर भी आपकी डिज़ाइन बन के स्टार्ट वैसे ही होती चली जाएगी। जहाँ से नई डिज़ाइन स्टार्ट होगी वहीं से आपकी शंख के ऊपर भी नई डिज़ाइन स्टार्ट होगी। जैसे देखिएगा यहाँ पे एक डिज़ाइन स्टार्ट हुई है, ये पहला शंख एंड हुआ, उसी के ऊपर दूसरा स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे ये एंड होगा, इसी के ऊपर तीसरा, इसी के ऊपर स्टार्ट हो जाएगा। सेम वैसे ही जैसे ये दो डिज़ाइन थी, इन दो डिज़ाइन के ऊपर देखिएगा यहाँ भी शंख स्टार्ट हो गया है, यहाँ भी शंख स्टार्ट हो गया है। सेम इसी के साथ स्टार्ट हुआ है। तो पहले एक थे, फिर दो हुआ, फिर तीन हुआ, अब यहाँ पे चार हो गए। तो सेम ऐसे ही आपको कंटिन्यू करते जाना है और इसे लंबा बना लेना है। लंबा ये लगभग ये वाली जो ऊपर की ये जो लंबाई होगी ये लगभग आपकी डेढ़ मीटर के करीब होनी चाहिए। एक सवा से डेढ़ मीटर के आसपास इसकी लंबाई होगी, तभी ये प्रॉपरली आप इसे ओढ़ पाएंगे ठीक से। और बनाने के बाद नीचे आपको एक पॉम पॉम लगा लेना है और दोनों कॉर्नर पे एक पॉम पॉम लगा लेना है और आपका पूरा पैटर्न बन के रेडी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, I hope आपको ये डिज़ाइन पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे कुछ नए आइडियाज़ के साथ नेक्स्ट video में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.